हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? dreams motto में एक बार फिर आपका स्वागत है। दोस्तों, आज के वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं कि अगर आपने 12th क्लास जो है वो biology सब्जेक्ट से की है या फिर आप अभी 12th क्लास में हैं और biology जो है वो आपका मेन सब्जेक्ट है, तो आप क्लास 12th के बाद कौन-कौन से एंट्रेंस एग्ज़ाम्स हैं जिनमें आप पार्टिसिपेट कर सकते हैं। इस वीडियो में लगभग हम 10 ऐसे एग्ज़ाम्स के बारे में डिस्कस करने वाले हैं जिनमें आप क्लास 12th biology main subject से पार्टिसिपेट कर सकते हैं। तो अगर आप अभी क्लास 12th में हैं या फिर क्लास 12th में आने वाले हैं तो ये वीडियो जो है वो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है। इसीलिए जो भी इम्पॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन इस वीडियो में शेयर की गई है वो आपको पता चल सके। और अगर आप पहली बार इस चैनल पर आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, जिससे ऑल इंडिया में होने वाले BSc nursing entrance exams, BHMS career और भी जो एंट्रेंस एग्जाम्स हैं 12th के बाद उनके बारे में आपको इम्पॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन मिल सके। तो चलिए हम जितने भी एंट्रेंस एग्जाम्स हैं उनके बारे में एक एक करके डिस्कस करते हैं। अगर आपने 12th जो है वो biology मेन सब्जेक्ट से की है तो सबसे पहले जो एंट्रेंस एग्ज़ाम है वो है नीट। आपका अगर 12th जो है उसमें biology मेन सब्जेक्ट है तो आप नीट एग्ज़ाम जो है उसमें पार्टिसिपेट कर सकते हैं। नीट जो है वो एक नेशनल लेवल पर होने वाला एंट्रेंस एग्ज़ाम है। अगर आप नीट एग्ज़ाम जो है उसके लिए प्रिपेयर करते हैं तो आप नीट एग्ज़ाम के साथ साथ एम्स का जो एग्ज़ाम है उसमें भी पार्टिसिपेट कर सकते हैं। इसके साथ आप जिपमर जो है पौंडीचेरी जो स्टेट है उसमें जो एग्ज़ाम कंडक्ट कराया जाता है उसमें भी आप पार्टिसिपेट कर सकते हैं। एम्स और जिपमर इन दोनों एग्ज़ाम्स में आप पार्टिसिपेट कर सकते हैं। अगर आप नीट एग्ज़ाम के लिए आपने प्रिपेयर किया है तब भी आप इन एग्ज़ाम्स जो हैं उनमें पार्टिसिपेट कर सकते हैं, क्योंकि इन एग्ज़ाम्स का जो सिलेबस है एग्ज़ाम वो काफ़ी सिमिलर है, तो आप एक एग्ज़ाम की प्रिपरेशन से इन दोनों एग्ज़ाम्स में भी पार्टिसिपेट कर सकते हैं। नीट एग्ज़ाम में पार्टिसिपेट करके आप जो एमबीबीएस डिग्री है उसके लिए परस्यू कर सकते हैं। नीट एग्ज़ाम में पार्टिसिपेट करके आप एमबीबीएस डिग्री को परस्यू कर सकते हैं। एमबीबीएस के अलावा और भी जो डिग्रीज़ हैं मेडिकल फील्ड की उनको भी आप परस्यू कर सकते हैं। एंट्रेंस एग्ज़ाम की लिस्ट में सेकंड नंबर पर जो है वो NEST exam, N E S T NEST exam. NEST यानी नेशनल एंट्रेंस स्क्रीनिंग टेस्ट। ये एग्ज़ाम जो है ये भी एक नेशनल लेवल पर होने वाला एंट्रेंस एग्ज़ाम है जिस जिसमें आप क्लास 12th के बाद पार्टिसिपेट कर सकते हैं। अगर आप biology मेन सब्जेक्ट से हैं या फिर मैथ मेन सब्जेक्ट से हैं तब भी आप इस एग्ज़ाम में पार्टिसिपेट कर सकते हैं। अगर क्लास 12th के बाद कोई भी स्टूडेंट ऐसा है जो कि रिसर्च फील्ड में अपना करियर बनाना चाहता है या फिर 12th क्लास के बाद जो रिसर्च में जो डिग्री है उसको परस्यू करना चाहता है तो आप इस नेस्ट एग्ज़ाम में पार्टिसिपेट कर सकते हैं। नेस्ट एग्ज़ाम जो है वो ग्रेजुएशन और पोस्ट ग्रेजुएशन दोनों के लिए एंट्रेंस एग्ज़ाम जो है उसको कंडक्ट कराया जाता है। एंट्रेंस एग्ज़ाम की जो लिस्ट है उसमें तीसरे नंबर पर है M N S exam. M N S यानी मिलिट्री नर्सिंग सर्विस एग्ज़ाम। इस एग्ज़ाम के बारे में बताने से पहले मैं ये बता दूं कि इस एग्ज़ाम में सिर्फ फीमेल कैंडिडेट्स जो हैं वही पार्टिसिपेट कर सकती हैं। एमएनएस एग्ज़ाम में पार्टिसिपेट करके आप इंडियन आर्मी के जितने भी मेडिकल कॉलेजेस हैं उनमें आप बीएससी नर्सिंग की जो डिग्री है उसको कंटिन्यू कर सकती हैं। एमएनएस जो है वो भी एक नेशनल लेवल पर होने वाला एंट्रेंस एग्ज़ाम है। एमएनएस जो है वो फीमेल कैंडिडेट्स के लिए एक बहुत ही अच्छा ऑप्शन है। एंट्रेंस एग्जाम्स की जो लिस्ट है उसमें फोर्थ नंबर पर है आईसीआर एग्ज़ाम। आईसीएआर यानी Indian Council of Agriculture and Research exam. ये एग्ज़ाम जो है ये भी आप ये एग्ज़ाम जो है ये भी एक नेशनल लेवल पर होने वाला एंट्रेंस एग्ज़ाम है। अगर आपने class twelfth biology main subject से की है या फिर आपके 12th में मैथमेटिक्स मेन सब्जेक्ट है तब भी आप इस एग्ज़ाम में पार्टिसिपेट कर सकते हैं। इस इस एग्ज़ाम में पार्टिसिपेट करके और इस एग्ज़ाम को क्रैक करके आप बीएससी एग्रीकल्चर जो डिग्री है उसको कंटिन्यू कर सकते हैं। आईसीआर एग्ज़ाम के थ्रू आप इंडिया में जितनी भी एग्रीकल्चर के जो कॉलेजेस हैं जो आईसीआर एग्ज़ाम के अंडर आते हैं उनमें आप एडमिशन ले सकते हैं और आप जो बीएससी एग्रीकल्चर की जो डिग्री है उसको कंटिन्यू कर सकते हैं। एंट्रेंस एग्ज़ाम की जो लिस्ट है उसमें फिफ्थ नंबर पर है state nursing entrance exams. State nursing entrance exam ये किसी भी एंट्रेंस एग्ज़ाम का नाम नहीं है, बल्कि ये जो एंट्रेंस एग्ज़ाम है बीएससी नर्सिंग के लिए ये हर स्टेट में कंडक्ट कराए जाते हैं अलग-अलग नाम से। आप जिस भी स्टेट में, इससे पहले हमने एमएनएस के बारे में डिस्कस किया था। एमएनएस जो है वो एक नेशनल लेवल पर होने वाला एंट्रेंस एग्ज़ाम है, जबकि जो स्टेट नर्सिंग एंट्रेंस एग्ज़ाम है वो हर स्टेट में अलग-अलग करा, कंडक्ट कराए जाते हैं। यानी आप जिस भी स्टेट से बिलोंग करते हैं वहाँ के जितने भी गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेजेस हैं उनमें एडमिशन के लिए अलग-अलग बीएससी नर्सिंग एंट्रेंस एग्ज़ाम्स जो हैं वो कंडक्ट कराए जाते हैं। तो आप जिस भी स्टेट से बिलोंग करते हैं आप अपने यहाँ के जितने भी, अगर आप बीएससी नर्सिंग फील्ड में अपना करियर बनाना चाहते हैं तो आप वहाँ के जो नर्सिंग एंट्रेंस एग्ज़ाम हैं उनके बारे में पता कर सकते हैं और उन एग्ज़ाम्स में पार्टिसिपेट कर सकते हैं। एंट्रेंस एग्ज़ाम की जो लिस्ट है उसमें सिक्स्थ नंबर पर है स्टेट एग्रीकल्चर एंट्रेंस एग्ज़ाम। इससे पहले हमने आईसीआर एग्ज़ाम के बारे में डिस्कस किया था। आईसीआर जो है वो एक नेशनल लेवल पर होने वाला एंट्रेंस एग्ज़ाम है, जबकि इसके अलावा अलग-अलग स्टेट जो हैं उनके भी एग्रीकल्चर एंट्रेंस एग्ज़ाम जो हैं उनको कंडक्ट कराया जाता है। इसीलिए जो भी स्टूडेंट अगर 12th क्लास के बाद बीएससी एग्रीकल्चर जो है डिग्री उसमें अगर कंटिन्यू करना चाहते हैं तो आप अपने स्टेट के होने वाले जितने भी बीएससी एग्रीकल्चर के लिए जो एंट्रेंस एग्ज़ाम्स हैं उनके बारे में पता कर सकते हैं और उन एग्ज़ाम्स में पार्टिसिपेट कर सकते हैं। अलग-अलग स्टेट में अलग-अलग नाम से एग्रीकल्चर के लिए एंट्रेंस एग्ज़ाम जो हैं वो कंडक्ट कराए जाते हैं। जैसे फॉर एग्जांपल एमपी स्टेट में एमपी पीएटी यानी एमपी प्री एग्रीकल्चर टेस्ट के नाम से एग्ज़ाम जो है वो कंडक्ट कराया जाता है। इसी तरीके से यूपीपीएटी ये सभी एग्ज़ाम्स जो हैं वो कंडक्ट कराए जाते हैं। एंट्रेंस एग्ज़ाम की जो लिस्ट है उसमें आठवें नंबर पर है वेटनरी एंट्रेंस एग्ज़ाम। अगर आप 12th क्लास के बाद अगर आपके मेन सब्जेक्ट जो है उसमें biology है तो आप जो वेटनरी साइंस फील्ड है उसमें भी आप पार्टिसिपेट कर सकते हैं और वेटनरी फील्ड में अपना करियर बना सकते हैं। हर एग्ज़ाम्स की तरह जो वेटनरी साइंस है उसमें भी डिग्री को परस्यू करने के लिए आपके पास दो ऑप्शन होते हैं। पहला, अगर आप नीट एग्ज़ाम में पार्टिसिपेट कर रहे हैं तो आप अपने नीट के जो मार्क्स हैं उनके बेसिस पर ही इंडिया में जितने भी वेटनरी कॉलेजेस हैं जो नीट के अंदर पार्टिसिपेट करते हैं उनमें आप एडमिशन ले सकते हैं, उनमें आप एडमिशन ले सकते हैं। इसके अलावा जो सेकंड ऑप्शन है उसमें क्या है कि हर स्टेट जो है उनके अलग-अलग वेटनरी एंट्रेंस एग्जाम जो हैं वो कंडक्ट कराए जाते हैं। आप उन एग्ज़ाम्स में भी पार्टिसिपेट करके बी एड जो वेटनरी साइंस है उसमें जो डिग्री है उसको परस्यू कर सकते हैं। अलग-अलग स्टेट में अलग-अलग नाम से वेटनरी एंट्रेंस एग्ज़ाम्स जो हैं वो कंडक्ट कराए जाते हैं। एंट्रेंस एग्ज़ाम की जो लिस्ट है उसमें नाइन्थ नंबर पर है बीएससी इन बायोटेक्नोलॉजी। ये जो एंट्रेंस एग्ज़ाम है वो बायोटेक्नोलॉजी फील्ड में आप अगर ग्रेजुएशन कंटिन्यू करना चाहते हैं तो आप इन एग्ज़ाम्स में पार्टिसिपेट कर सकते हैं। इंडिया में जितने भी बायोटेक्नोलॉजी से रिलेटेड जो कॉलेजेस हैं वो अपना एक अलग-अलग एंट्रेंस एग्ज़ाम कंटिन्यू करवाते हैं। आप इन एंट्रेंस एग्ज़ाम्स में पार्टिसिपेट करके बायोटेक्नोलॉजी फील्ड में अपना जो ग्रेजुएशन है उसको कंटिन्यू कर सकते हैं अगर आप इंटरेस्टेड हैं तो। बायोटेक्नोलॉजी एंट्रेंस एग्ज़ाम्स जो हैं वो भी दो तरीके से होते हैं। एक नेशनल लेवल पर कंडक्ट कराए जाते हैं, एक क्या होता है कि जो अलग-अलग स्टेट जो हैं वो अपने अलग-अलग कॉलेजेस के बायोटेक्नोलॉजी एंट्रेंस एग्ज़ाम कंडक्ट करवाते हैं। फॉर एग्जांपल जो जिपमर है वहाँ पर बायोटेक्नोलॉजी का एक सेपरेट एंट्रेंस एग्ज़ाम जो है वो कंडक्ट कराया जाता है। इसी तरीके से जो CMC Christian medical college Vellore है वो भी अपना एक सेपरेट बायोटेक्नोलॉजी के लिए एंट्रेंस एग्ज़ाम कंडक्ट करा एंट्रेंस एग्ज़ाम जो है उसे कंडक्ट कराता है। एंट्रेंस एग्ज़ाम की जो लिस्ट में सबसे लास्ट नंबर पर और दसवें नंबर पर है वो है बीएससी इन फिजियोथेरेपी। अगर आप 12th क्लास के बाद फिजियोथेरेपी फील्ड में अगर अपना करियर बनाना चाहते हैं तो आप फिजियोथेरेपी जो है उसमें ग्रेजुएशन के लिए बहुत सारे जो एंट्रेंस एग्ज़ाम्स हैं उन उनको कंडक्ट कराया जाता है, तो आप उन एग्ज़ाम्स में पार्टिसिपेट कर सकते हैं। फिजियोथेरेपी फील्ड में भी जो एंट्रेंस एग्ज़ाम्स हैं वो दो तरीके से होते हैं, कुछ ने नेशनल लेवल पर कंडक्ट कराए जाते हैं और कुछ जो है वो स्टेट में जो अलग-अलग फिजियोथेरेपी के लिए जो कॉलेजेस हैं वो कंडक्ट करवाते हैं। जैसे फॉर एग्जांपल नेशनल लेवल पर एम्स जो है All India Institute of Medical Science, वो भी बीएससी इन फिजियोथेरेपी के लिए एंट्रेंस एग्जाम जो है उसको कंडक्ट करवाता है, तो आप उस एग्जाम में पार्टिसिपेट कर सकते हैं। या फिर आपके जो पर्टिकुलर स्टेट है वहाँ पर जितने भी कॉलेजेस हैं वो अलग अलग अपना जो फिजियोथेरेपी के लिए एंट्रेंस एग्ज़ाम है उसको कंटिन्यू उसको कंडक्ट करवाते हैं, तो आप उनमें भी पार्टिसिपेट कर सकते हैं। तो स्टूडेंट्स ये जो हैं वो 10 ऐसे एंट्रेंस एग्ज़ाम्स हैं जिनमें आप क्लास 12th में अगर आपका biology मेन सब्जेक्ट है तो आप इन एग्ज़ाम्स में पार्टिसिपेट कर सकते हैं। इन एग्ज़ाम्स में जो कुछ ऐसे एग्ज़ाम्स भी हैं जिनमें अगर आप 12th में अगर आपका मैथमेटिक्स मेन सब्जेक्ट है तब भी आप पार्टिसिपेट कर सकते हैं। इन 10 एंट्रेंस एग्ज़ाम से रिलेटेड कोई डाउट है या फिर किसी भी बीएससी नर्सिंग एंट्रेंस एग्ज़ाम से रिलेटेड कोई डाउट है तो आप कमेंट में ज़रूर पूछ सकते हैं। होप सो दोस्तों आपको वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें। Thank you so much for watching.